Friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं genus power infrastructure limited के बारे में। ये मैंने ऑलरेडी आपको एक महीने पहले सजेस्ट किया हुआ है और यहाँ से अगर आप देखोगे ब्रेकआउट, सॉरी एक महीने पहले नहीं, 10-15 दिन 20 दिन पहले यहाँ पर आपको सजेस्ट किया था। वीडियो जाकर आप चेकआउट कर सकते हो, आपको सेम चैनल पर और हमारे सेकंड चैनल पर भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर ब्रेकआउट आपको सजेस्ट किया था ऑलमोस्ट 380 के आसपास, अभी ऑलमोस्ट 460 चल रहा है और वहाँ से कंटिन्यू सर्किट में मूव किया है। तो अभी के टाइम में अगर हम मोमेंटम देखें तो अभी कोई प्राइजेक्शन नहीं है। अगर आप करंट लेवल पर कुछ भी प्लान कर रहे हैं आप एग्जिट ही कर सकते हैं अगर आपने प्रॉफिट बुक करना है तो। इसके अलावा अगर हम फ्रेश पोजीशन की बात करते हैं तो फ्रेश पोजीशन करंट लेवल पर नहीं बनाया जा सकता है। अगर आप इसका वीकली चार्ट देखें तो कुछ इस टाइप से देखने के लिए मिलेगा। मैं एग्जिट की बात नहीं कर रहा हूँ, इस बात को याद रखिएगा। मेरा पॉइंट ये है कि अगर आपको कुछ करना है तो करंट लेवल पर सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग हो सकती है, अदरवाइज इसको कंटिन्यू करना चाहिए। फ्रेश मोमेंटम देकर निकला है। इससे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कंटिन्यू मार्केट ट्रेड किया है बहुत टाइम, क्योंकि ये वीकली चार्ट है। यहाँ पर फिर मार्केट ने रेंज बना लिया ब्रेकआउट करने के बाद, तो अभी एक फ्रेश मोमेंटम में निकला है। तो जो मोमेंटम यहाँ पर था करीब 125 पॉइंट का, वही सेम मोमेंटम आप वन इस टू वन और वन इस टू टू के पार्ट में डिवाइड करके लगा सकते हैं, तो आपको टारगेट्स दिख जाएंगे। यहाँ पर अगर आप इसका पहले का भी चार्ट देखेंगे तो सेम पैटर्न के साथ ही मूव किया है। तो यहाँ पर भी बहुत अच्छे टारगेट्स दिए थे, करीब करीब 300% का रिटर्न था। अभी अगर आप देखोगे तो ओवरऑल ये पूरा एक रेंज बनाकर स्टॉक ट्रेड किया है और इस रेंज के बाद से अभी मोमेंटम देना स्टार्ट किया है। तो अभी ये कंटिन्यू जा सकता है मिनिमम 500, और अगर 500 क्रॉस करेगा तो 600, 650 तक के भी टारगेट्स आपको देखने के लिए मिल सकते हैं। तो शॉर्ट टर्म मिड टर्म के लिए अभी भी इस स्टॉक को कंटिन्यू किया जा सकता है। और इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें बाइंग की अगर हम बात करते हैं तो बाइंग के लिए जब तक कोई अच्छा चार्ट पैटर्न नहीं बनाता है तब तक के लिए अवॉइड करना चाहिए। जब कोई चार्ट पैटर्न बनाता है तब हम इसमें बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, क्योंकि अभी के टाइम में जैसा मोमेंटम है सर्किट में बहुत ज़्यादा ट्रेड कर रहा है, तो इस टाइम में लेना बहुत ज़्यादा हाई रिस्की है। सेम टाइम में अगर आपके पास ऑलरेडी होल्डिंग में है तब भी आपको अपनी पोजीशन को सेव करने के लिए देखना चाहिए। तो चाहे आप क्वांटिटी बुक करें, अपने स्टॉप लॉस को आगे की तरफ ट्रेल करें, या कैसे भी करके आपको अपनी पोजीशंस को मैनेज करके प्रॉफिट सेव करने के लिए तरफ देख सकते हैं। ऐसे किसी भी स्टॉक पर अगर आपको एनालिसिस चाहिए, स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं। सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स के लिए आप हमें Telegram chennal पर मैसेज कर सकते हो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन चैनल के अबाउट बॉक्स में दिया हुआ है। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.